जैहिन सातियों स्वागत है आपका सेल्फिश्टेडी क्लासेस विस्टो में जैन यूटूब चैनल में दोस्तो आज हम फिर से लेकर क्या हैं भनी टर्कों के माध्यम से मद्ध प्रदेश का सामान ग्यान चुटकियों में याद करवाएंगे तो आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सकाइब कर लेना है ठीक है स्टार्ट करेंगे दोस्तो आज का ये वीडियो जब आप सब्सकाइब करते हो और बेल आइकन दवाते हो तो इसमें आल पर किलिक किया करो ताकि आल वीडियो की इंफॉर्मेशन आप तक पह अब चार विकल्प आपको दिये हैं, चार में से आपको बताना है, मैं थोड़ी सी हिंट आपको दे रहा हूँ, दोस्तों जो कुमार लोग होते हैं, कुमार मतलब कुमारे लोग होते हैं, वो सबसे ज़्यादा क्या सुनते हैं, क्या सुनते हैं, आपने देखा होगा कान में वो साब फसा लिया और सुनते रहते हैं क्या संगीत संगीत सुनते हैं कौन कुमार लोग तो कुमार गंदर जो पुरुसकार होगा वो किस से सम्मंदित होगा उत्तर आपको ही बताना है उत्तर हो जाएगा संगीत से सम्मंदित यानि कि ए नम्मर आपका बिल्कुर सही हो हैं दो सेकंड में आपको उत्तर बताना होता है और मैं आपको हिंट देता हूं दोस्तों कि हम बोलते ना कि वो तो कहां चला गया पाताल लोक चला गया अगर आपको छेद दिया जाए अगर आपको छेद दिया जाए दिबाल में तो आप कहां चले जाओगे कहां जाओगे य चिंद बाड़ा है ना क्योंकि आपको छेद दिया जाता है तो चिंद बाड़ा आपका बिल्कु सही है चेद फल की दस्टी से सबसे बड़ा जला यही है मद्य प्रदेश का देख लो इसको जरा चिंद बाड़ा को यह है आपका दोस्तु में अपमें देखो यह है आपका च बन्नरब को अच Cath कि आ निकल यान के दोस्तों आपने वह फिंवत को कएसरी में ।に जो अफरस। सरदार रहते हैं उनकी थे नेलेन हैं वियुकल्पपर द सरुपर्वन्न जीई अब जोटे हैं कुछ सही आंसर हो जाएगा अब दोस्तों मैं आप में देखो यह है आपका धार और यहां पर कौन सा है सरदार पोर वन जीव अब्यारन है ठीक है तो याद रखना है अब अंगला क्वेश्चन है दोस्तों भगवान सिव का मंदिर ओम कारे सुर कहां इस्ते थे दो सेकंड मे आपको उत्तर बताना है ओम कारे सुर की बात हो रही है एक कहां पर रस्ते थे अब दोस्तों एक चीज बताना कि ओम जो रहता है ओम को कभी खंडित किया जा सकता क्या जल्दी बताएं किया जा सकता है ओम को खंडित नहीं ना तो जब ओम को खंडित नहीं किया जा सकता तो तो ओमकारे सुर मंदर कहां पर होगा, कहां पर होगा, उत्तर तो आपको ही बताना है, और आपने विल्कु सही आंसर पहचान लिया, कि सर खंडवा में, यानि कि D नम्मर आपका विल्कु सही हो जाएगा, ठीक है, तो दोस्तो एह है आपका मैं अपने देखो, खंडवा, यह अहां पर आपका ओमकारे सुर, जो है मंदर है, ठीक है, तो यह चीज आपको याद रखनी है, अगला है दोस्तो मद्दप्लेस की किस जन जाती में, घोटुल पिर्था पाई जाती है, घोटुल पिर्था, अब दो सेकेंड में आपको उत्तर बताना, मैं थोड़ी सी हिंट आपको दे रहा हूँ दोस्तों, अगर आपके बालों को घोट दिया जाए, तो फिर आपको क्या कहेंगे लोग, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, मिल गया ना आपको उत्तर, क्या कहेंगे मुडिया, अरे ये तो मुडिया हो गया, अगर आपके बालों को घोट दिया जाए, त ठीके है ना तो आप याद रखेंगे अंगला कोश्चन है मद्दे प्रदेश के किस इस्थान में जैन धर्माव लंबियों का तीर्थ बावन गजा इस्तित है अब दोस्तों चार विकल्प हैं दो सेकिंड भी हमारे पास हैं अब बावन गजा की बात हो रही मतलब बहुत तो बहुत बड़ा हो जाएगा तो कहां परिस्तित होगा अब आपको यह उत्तर बताना है और आप निस्चेती उत्तर बताएंगे बावन गजा बहुत बड़ा हो जाता है यह कहां पर होगा वडवानी यानि की वी नमबर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा ठीके और यह है दोस्तों आपको मद्द प्रदेश के किस छेत्र का नाट काठी है काठी तो दो सेकंड आपको दिया जाते हैं दोस्तों अब आपको उत्तर बताना है अब एक चीज आपको नहीं लग रहा काठी से कोठी काठी से नहीं लग रहा आपको कोठी और कोठी में क्या भरा जाता है क क्या भल लेते हो, ओले सर मेरी तो माल से कोठी भरी है, बोलते ना, तो जो काठी नाट होगा, वो किस छेत्र का होगा, अब आपको युत्र बताना है, तो आपने विल्कुछ सही बताया है मालवा का, क्योंकि माल से क्या भरी है, कोठी भरी है, तो काठी जो नाट है, वो अलग अलग जएन अंदौर ये सबी मालबा के अंतरगत आती है थीक है तो मालबा में मालबा चेतर का नाठ है ये याद रखना है थीक है अब दोस्तों आपको बता жना मद्द्रदेस में श् 자ाषesser के मंद्रों का निर्मान किस बंस किस साँस को निकर करवाये था दोस्तों खज्राहों पार्षद्धु मन्द्र है लख्षमण मंद्र पार्षणात मंद्र या महादेओं का मंद्र है अब खज्राहों के मंद्रों का नर्मारकिस मतनसकेर निकरवाया होगा अब खज्राहों से आपको ऐसा नहीं लग रहा कि खुज्राहों है ना अगर दोस्तों आप लगातर अपने बालों को खुज्राहों करते रहोगे तो आपकी क्या निकलाएगी चांद निकलाएजी क्योंकि बाल बचेंगे नहीं तो चांद निकलाएगी तो खजुराहो की मंदिर का नर्माल कौन करवाएगा मैंने हिंट दे दी आपको और आपको उत्तर बताया है आपने चंदेल सासकों ने यानि बी नम्मर आपका बिल्कुँ सही हो जाएगा ठीक है अंगला कॉस्चन देखते हैं दोस्तों और यह है छतरपूर यहाँ पर है आपके खजुराहो के मंदिर ठीक है खजुराहो अगर पूछा जाए किस जले में इस ते तो आपको बता देना है छतरपूर में ठीक है अ इसलिए इसे सोया स्टेट कहा जाता है और एक चीज और बता दूकि सोया बीन में सबसे जादा प्रोटीन पाये जाता है ठीक है और मद्ध्णप्रदेश के किस स्थान पर सोया crustane होता है तो किस ची छेत्र पर होता है अब जहाँ तेल का उत्पादन होगा दोस्तो तो वो तो क्या कहलाएगी वो तो मंदी हो जाएगी ना ये तो मंदी है तेल की मंदी है ना तो सोयावीन का उत्पादन कहा होगा मंदी दीप में अब ये तो तेल की मंदी है भाई सोयावीन का तेल का उत्पादन हो तो मंदी दीप यानि की बी नम हो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी मद्य प्रदेश में एसवाग स्टेडियम कहां परिस्ते थे यह आप से पूंचा जाता है तो आपको दो सेकंड दिये जाते हैं दोस्तों और आप बताना एस कौन करेगा एस कौन करेगा जो भेकारी होगा या राजा होगा पाल होगा कौन होगा जो भू का पाल होगा जो भू का पाल होगा वो क्या करेगा एस करेगा क्या करेगा एस यानि कि एस वाग स्टेडियम कहां पर होगा बोपाल में यानि कि बानम्मर आपका बिलकुत सही हो जाएगा ठीक है अब दोस्तों मजा आ रहा हो तो यह है आपका भोपाल मैप में ठीक है मजा हो रहा हो तो लाइक करके अपनी मित्रों तक सेयर जरू कर दिना ठीक है मद्द प्रदेश में उदैगिरी की गुफाएं कहा इसते दोस्तों अब उदै से आपको नहीं लग रहा कि जैसे उदै हो रहा हो हो रहा ना तो बताना है आपको उदैगिरी की गुफाएं कहां है दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और आपको मैं हिंत दे रहा हूं दोस्तों कि सूर का उदै हम बोलते ना सूर का उदै किस दिसा से होत उत्तर में दिशा जरूर आएगा, उदई की बात आ रही है, तो दिशा यानि बिदीशा, दिशा है ना, तो उदई की रिक्रिकी कोफाय कहां पर होंगी, बिदीशा में, अब आप कभी नहीं बूल सकते दोस्तों, उदई आया है, उदई मतलब आप ते इतना तो समझ दाएं हम बोलते हैं पूर बिदीशा, तो बिदीशा में हैं, उदई की रिक्रिकी कोफाय, ठीक है, इस प्रकार से याद रखेंगे, अब दोस्तों ये बिदीशा कहां पर है, तो ये है आपका बिदीशा, ठीक है, ये भोपाल है, राजगर, असोकनगर, गुना, सागर और बीच म बिदीशा, इस प्रकार से, अब आपको बताना है, दोस्तों साची का उस्तूप का किसने बनवाया था, साची, साची का उस्तूप बताना है, किसने बनवाया था, चार विकल्प हैं और दो सेकेंड आपके पास हैं, तो जल्दी बताना है, एक बात बताएं दोस्तों, कि ज अपसे क्या बोलने लगा था सांची बोलने लगा था क्या बोलने लगा था सांची बोलने लगा था कौन असोग तो सांची का इस्तूप कौन बनवाएगा असोग क्या करता था सांची बोलने लगा था ठीक है तो यह जूट नहीं बोलता था सांची बोलता था ठीक है तो यह क्या था ये भी कई बार पूछा गया है तो उज्जेन जिसे महाकाल की नंगरी कहा जाता है है ना कुम्ब का मेला भी यहीं लगता है ठीक है तो इसे कहा जाता था दोस्तों क्या अबंतिका क्या कहा जाता था अबंतिका आपको याद रखना है मैप में देख लो यहाँ पर य यहे है दोस्तों उज्जैन, जैसे अबंतिका कहा जाता था प्राचिन काल में ठीक है अंगले आपको बताना दोस्तों गजरी mmler किसने बनवाया था। तो जल्डी से बताएं अब एक चीज बताना दोस्तों कि हमारे जो परिवार में रहते हैं बहुत जो था परदादा वो गुजर गए लेकिन आज भी हम उने मान देते हैं देते की नहीं है ना सराद करने जाते हैं मान देते हैं की नहीं देते सबी लोग देते हैं तो गुजरी महल कहां पर किसने बनवाया होगा मान सेने की चंडेलों ने मान सेने ना क्योंकि जो गुजर गए हैं हम आपको बताना है अपने कपास अनुसंदान के अंदर कहां है अब आपने कपास तो देखी होगी दोस्तों तो ऊत्तर बताना है मैं हिंट दे रहा हूँ आपको कपास अनुसंदान के अंदर कहां इसते थे तो कपास आपने देखी होगी जैसा एक खरगोस देख रहा है ऐसे रहती बिलकुल कपास तो कपास अनुसंदान के अंदर कहां होगी जैसा खरगोस रहता है मतलब खरगोन खरगोन यानि कि वी नम्मर आपका पिलकु सही होगा कपास अनुसांद नान के अंदर है दोस्तो खरगोन में क्योंकि कपास कैसी रहती है जैसी खरगोस रहती है अब खरगोस से आपको नहीं लगillar कि खरगोन है ना खरगोस से खरगोन ठीक है इस प्रकार से याद रखेंगे और दोखो यह है दोस्तो खरगौन यहाँ पर आपका कपास अनुसन धान के अंदर है ठीक है अंगला दोस्तो आपको बताना मूर्तिकला का प्रसिद्धिस्थान फड़के स्टूडियो कहां इसते थे फड़के फड़के बताना अब उसको धार में फैक दो तो फड़के स्टूडियो होगा वो कहां भी नंबर आपका बिल्कूँच थीकर अगला question है Holyodorus Holyodorus का работ Holyodorus आप ने पढ़ा दोस्तो आपको नहीं लगरा कि ये तो बिदेसी है, हमारे देस का है यह ओर होगा Holyodorus का परसिद्द स्तंब लगरा histories तो होगा कहाँ कहाँ होगा आपने विल्कुष सही पहचाना बिदीशा में है न होलियो डोरस बिदेशी था और हमें भी पढ़ने में लग रहा उसका नाम कि ये तो बिदेशी है तो ये बिदीशा में इसका इस्तंब है ठीक है अंगला कोस्चन आपको बताना है दोस्तों और ये है बिदीशा यहाँ पर होलियो डोरस का इस्तंब इस्त इत्र अब इत्र तो सभी लोग डारते हैं लेकिन क्या कोई किसी की राय लेता है कि कौन सा इत्र डालना है आप तो नया नया इत्र लेके आते हो यह ले आए बो ले आए है ना तो इत्र डालते हो लेकिन किसी की राय नहीं लेते है ना तो बी नमबर यानि कि इत्रदार जो मह है वो कहां पर होगा रायसेंड में ठीक है तो बी नम्र आपका बिल्कुझ ही होगा ठीक है और रायसेंड कहां है दोस्तों एह है आपका रायसेंड, मद्ध प्रेस में यह रायसेंड है ठीक है अब अब एद Düst Turns रीजय को गपक दांत मार दे तो या लग जाएगी? खून की धार लग जाएगी, खून की धार लग जाएगी तो बाग की गफ़ाएं कहा पर होगी? कहा पर ऑगी? तो आपने विल्कुछ सही पहिचाना है दोस्तों धार में, क्योंकि बाग के दांत बहुत नुकीले होते हैं अगर लग जाए तो खुन की धार लग जाएगी तो बाग की गुफाएं धार कहने की बानम्मर आपका बिल्कुछ सही हो जागा ठीक है अंगला कोस्चन है और ये धार तो आपने देखी लिया है है ना अंगला बताना है सिक्यूटी पेपर मिल कहां आप देखते होंगे मोदी जी बोले सिक्यूटी है मोदी जी के पास तो पास में रहती सिक्यूटी के दूर लगी रहती दूसरे प्रदेश में पास रहती ना संग में रहती है है ना तो सिक्यूटी पेपर मिल कहां होगा संग में रहती है तो हो संगाबाद संग में रहती ह होगे आपको बिल्कुल पढ़ने की ज़ूरत नहीं आपने वीडियो पूरा देख लिया है आप कभी नहीं बूल सकते और होसंगाबाद यह है दोस्तों आपका यहां पर है ना होसंगाबाद है जहां पर आपका सिक्यूर्टी पेपर मिल है अब एक प्रस्न आपको दिया जा किने भी साथियों ने देखा है उनको कमेंट में उत्तर लिखना जरूरी है तब तो हम समझें कि आप भी चेलेंज सुईकार करते हो ठीक है मेरा चेलेंज है और आप उत्तर जरूर बताएंगे कमेंट में ठीक है इस प्रस्न का और वीडियो बताएंगे कैसा लगा आपको व्याद हुआ की नहीं हुआ इसी प्रकार के और भी वीडियो आपको चाहिए की नहीं चाहिए है यह जरूर बताना है ना और दोस्तों आपको टेलिग्राम ग्रूप से जड़ना है सर्च कर लेना है आई एस स्टेडी तेरे को और जोईन हो जाना है ठीक है और यह इंस्ट इत्रों तक से यह जरूर करना है दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं और प्रोस्थाहन जरूर दें इसर बहुत अच्छा लगा है ना और याद भी हुआ है तो आज की वीडियो के लिए वस इतना ही सात्यों जै हिंद